Hello friends, welcome to my channel. आज हम अपने इस लेक्चर में बात करेंगे कि आपकी ट्विल वीव होती क्या है। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि आपकी ट्विल वीव जो है वो क्या होती है। सभी बुनाइयों के समान इस बुनाई में भी ताने बाने का गूंथना तो है। मतलब इसमें क्या चीज़ बोली गई है, जैसे आपने इससे पहले जितने भी वीविंग के बारे में पढ़ा, आपने प्लेन वीव के बारे में पढ़ा, आपने रिब के बारे में पढ़ा, आपने बास्केट वीव के बारे में पढ़ा, उन्हीं की तरह इसमें भी क्या होता है, आपके जो ताने बाने जो होते हैं, जो आपके वार्फ और वेफ्ट थ्रेड जो होते हैं, उनसे क्या करी जाती है, उनसे गुथाई करी जाती है। मगर सीधी लाइन में गुथाई न करके तिरछी लाइन में गुथाई की जाती है। इसमें क्या चीज़ बोली गई है, आपसे पहले आपने जितने भी वीविंग के बारे में पढ़ा उनमें क्या क्या कैसे वीविंग करी जाती थी, कैसी आपकी बुनाई करी जाती, उसमें जो आपकी बुनाई है वो सीधी करी जाती थी। लेकिन जो आपकी ट्विल वीव है इसमें आपकी जो बुनाई है आप वो सीधी ना कर कर आप वो क्या करते हो, उसको तिरछी बुनाई करते हो, ठीक है। लिहाजा वस्त्र में टेढ़ी लाइनें दिखाई देती है, जिसकी वजह से जो आपका वस्त्र है, जो आपका फैब्रिक है, आपको फैब्रिक के सरफेस पे, जो आपके कपड़े की जो सतह है उस पे आपको क्या दिखाई देती है, आपको टेढ़ी टेढ़ी लाइनें, मतलब आपको डायगोनल लाइन जो होती है वो आपको दिखाई देती है। इसको बुनते समय बाने का धागा ताने के कई धागों के ऊपर से निकलकर ताने के किसी एक धागे के नीचे से निकलता है। तो इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि जब आप बुनाई करते हो, जब आप वीविंग करते हो, जब आप ट्विल वीव को बुनते हो, तो जो आपका बाने का जो धागा होता है वो ताने के कई धागों के ऊपर से वो होके जाता है और ताने के किसी एक धागे के नीचे से वो जाके निकलता है। इसी क्रम में हर लाइन से एक एक धागे को आगे से बढ़ाते हुए और नीचे से घटाते हुए लाइन जो है आपको तिरछी नज़र आती है। तो इसी क्रम में आप क्या करते हो, आप अपनी हर लाइन में जो आप वीविंग कर रहे हो उसकी हर लाइन में से आप एक एक जो आपका धागा है उसे आगे से बढ़ाते हुए जाते हो और नीचे से उसको घटाते हुए जाते हो, जिसकी वजह से जो आपका फैब्रिक है उस फैब्रिक पर आपको एक डायगोनल लाइन, मतलब आपकी एक तिरछी लाइन आपको नज़र आती है। इसी प्रकार तिरछी के अतिरिक्त इसको लहरदार भी बना दे सकते हैं। मतलब इसमें क्या चीज़ बोली गई है कि आप इसको तिरछी लाइन के बजाय आप इसको एक लहरदार बुनाई में भी इसको आप बना सकते हो, या फिर आप इसको नोकेली ट्विल, मतलब आप इसको पॉइंटेड ट्विल में भी आप इसकी गुथाई कर सकते हो, या फिर आप इसकी अनटर्निंग ट्विल की शेप में भी आप इसकी बुनाई कर सकते हो। तो जो आपकी ट्विल वीव है आप इसको कितने तरीके से बना सकते हो, आप इसको लहरदार बुनाई में बना सकते हो, इसको पॉइंटेड ट्विल में बना सकते हो, आप इसको टर्निंग ट्विल की शेप में बना सकते हो। वास्तव में धागों को तिरछा करके या लहरदार बनाकर आपस में गूंथ कर ये बुनाई बहुत सुंदर रूप से की जाती है। जो आपके जो धागे हैं, ठीक है, आप वस्त्र पर जो आप ये बुनाई करते हो, ठीक है, वस्त्र बनाने के लिए जो आप बुनाई करते हो धागों को तिरछा करके या फिर लहरदार बना के, इससे जो आपका जो फैब्रिक है उसका सरफेस आपको क्या दिखाई देता है, आपका फैब्रिक का सरफेस आपको बहुत ज़्यादा सुंदर वो आपको दिखाई देता है जब आपकी जो बुनाई है वो कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद यह रेशे को अलग अलग लाइन में उठाने व दबाने की प्रक्रिया के कारण बहुत मजबूत वस्त्र बनाती है। तो इसमें क्या चीज़ बताई गई है, इस बुनाई में आप अलग अलग धागों को आप क्या करते हो, रेशों को उठाते हो, उनको दबाते हो। इसी कारण से जो आपकी ये बुनाई जो है आपकी ट्विल वीव को बहुत ज़्यादा मजबूत बुनाई माना गया है। इसमें यही चीज़ बताई गई है कि जो आपकी ट्विल वीव होती है ये बाकी वीव से आपकी बहुत ज़्यादा मजबूत वीव मानी गई है, बहुत ज़्यादा जो बुनाई है इसकी वो बहुत ज़्यादा मजबूत, मतलब इसकी जो स्ट्रेंथ है वो बहुत ज़्यादा अच्छी बताई गई है। अब अगर मैं बात करूँ कि जो आपकी ट्विल वीव है, ठीक है, आपकी ट्विल वीव आपको दो तरीके से दिखाई देती है। पहली आपको ये राइट से लेफ़्ट में जाती हुई भी दिखाई देती है और दूसरी लेफ़्ट से राइट में भी जाती हुई भी दिखाई देती है, ठीक है। जो आपकी ट्विल वीव है आपको ये दो तरीके से दिखाई देती है। आइए इसको हम फिगर के उससे देखते हैं। देखिए ये आपकी ट्विल वीव का ही एग्जाम्पल है। जो ये कपड़ा जो आपको दिखाई दे रहा है ये आपके ट्विल वीव का से ही बुनाई करके ये कपड़ा बनाया गया है। इसमें जो आपकी डायगोनल लाइन जो है ये आपको आपके लेफ़्ट साइड से आपको राइट साइड में जाती हुई दिखाई दे रही है। इसी का आपको दूसरा एग्जाम्पल है वो देखिए। इसके बाद ये आपका दूसरा एग्जाम्पल है, ये भी आपका ट्विल वीव ही है, लेकिन इसमें जो आपको डायगोनल लाइन जो दिखाई दे रही है वो किस साइड से जा रही है, ये आपके राइट से लेफ़्ट के साइड में जा रही है, ठीक है। ये आपके दोनों जो है ये दोनों ही कपड़े आपके ट्विल वीव से बनाए गए हैं, लेकिन आपको इसका जो आपका फैब्रिक का जो सरफेस है उस पर आपको लाइनें दो तरीके से दिखाई देती है। या तो ये राइट से लेफ़्ट की तरफ जाती है आपकी जो तिरछी लाइनें होती है, या फिर ये आपकी तिरछी लाइनें राइट से लेफ़्ट की तरफ या फिर लेफ़्ट से राइट की तरफ, इस तरीके से आपके जो लाइनें ये आपको दिखाई देती है आपके कपड़े पे। इसके बाद जो आपके एग्जाम्पल है, ठीक है, आपके कौन-कौन से एग्जाम्पल है जो आपके ट्विल वीव करके जो आप कपड़े बनाते हो। डेनिम जो है आपका सबसे पहला एग्जाम्पल है, ठीक है। डेनिम की जो आप जीन्स वगैरह देखते हो, डेनिम का जो फैब्रिक होता है, ठीक है, डेनिम फैब्रिक सबने देखा हुआ है। डेनिम फैब्रिक जो है वो आपका ट्विल वीव की बुनाई कर कर ही इसको बनाया जाता है। ये आपके एग्जाम्पल है आपके ट्विल वीव के, जैसे आपका डेनिम हो गया, आपका ट्वीड हो गया, आपका फैनल हो गया, आपका पॉपलेन हो गया, ठीक है। ये सारे आपके किसके एग्जाम्पल, आपका टार्टेन हो गया, ये सारे फैब्रिक आपके ट्विल वीव की बुनाई करके ही ये आपके फैब्रिक बनाए जाते हैं।
अब तक हमने पढ़ा कि ट्विल वीव होती क्या है। अब हम बात करते हैं कि जो आपकी ट्विल वीव है उसके अलग अलग प्रकार कौन कौन से हैं जिनसे आपकी ट्विल वीव जो है आप बना सकते हो। सबसे पहले आपकी broken twill, second combined twill, diamond design, zig zag या फिर वीव्ड या फिर पॉइंटेड ट्विल वीव। आपकी जो ट्विल बुनाई जो होती है वो इन अलग अलग फॉर्म से भी बनाई जा सकती है। ब्रोकन ट्विल से, कंबाइंड ट्विल से, डायमंड डिज़ाइन से, जिग जैग या फिर वीव्ड या फिर पॉइंटेड ट्विल वीव, ठीक है। ये आपके सारे जो है ये आपके ट्विल वीव जो होते हैं उसको करने का ही तरीका होता है। इसके बाद बात करते हैं हम आपकी satin weave की, कि आपकी satin weave जो है वो आपको कैसी दिखाई देती है। इस बुनाई इस बुनाई से वस्त्र की सतह चिकनी बनती है। मतलब जो आपकी satin weave जो होती है इससे बुने हुए जो आपके वस्त्र जो होते हैं, जो आपके कपड़े जो होते हैं, उनका सरफेस आपको कैसा दिखाई देता है, आपको स्मूथ दिखाई देता है, चिकना दिखाई देता है। तो जो आपके satin weave से जो आपके वस्त्र जो बनाए जाते हैं उनकी सतह आपको चिकनी दिखाई देती है। इस बुनाई के तरीके में जो सतह चिकनी बनती है वहाँ पर ताने के धागों के फोल्ड लंबे लंबे बनते हैं। मतलब जहाँ जो आपका सरफेस, जो आपका फैब्रिक जो है, ठीक है, आपका फैब्रिक का सरफेस जहाँ से आपको चिकना दिखाई देता है, वो चिकना क्यों दिखाई देता है? क्योंकि वहाँ पे जो आपके ताने के जो धागे हैं वो लंबे लंबे फोल्ड के जैसे आपको दिखाई देते हैं, जिसकी वजह से आपको आपकी जो सरफेस है, जो आपके कपड़े की जो सरफेस है, जो सतह है, वो आपको कैसी दिखाई देती है, वो आपको चिकनी दिखाई देती है, स्मूथ दिखाई देती है। बाने का धागा जो बहुत दूरी पर एक जगह फंसाया जाता है वह वस्त्र की सतह पर बहुत कम दिखाई देता है। जो आपका बाने का जो धागा होता है उसको का, क्या करते हैं, उसको आपके जो आप जहाँ जिस करघे पे आप बनाते हो, वीविंग करते हो, ठीक है, लूम पे जिस पे आप अपना करते हो, अपनी जो वीविंग है उसको करते हो, ठीक है, उस पर क्या काम किया जाता है, उस पर आपका जो बाने का धागा है उसको एक जगह पर फंसा दिया जाता है, जिसकी वजह से वो आपके जो ताने के जो धागे होते हैं वो उसको कवर कर लेते हैं और वो आपकी जो सतह होती है, जो आपके कपड़े की जो सतह होती है उस पर वो बहुत कम दिखाई देता है। इसी वजह से आपका जो कपड़ा है, ठीक है, उस पर आपके ताने के धागे के लंबे लंबे आपको क्या दिखते हैं, फोल्ड दिखते हैं। उसी के कारण आपका जो फैब्रिक है वो बहुत ज़्यादा चिकना दिखाई देता है। जो आपका satin का जो कपड़ा है ये आपका एक तरफ से आपका, अगर आप इसको, इसके सरफेस को अगर आप देखोगे तो ये ऊपर की तरफ से आपको चिकना दिखाई देता है और बहुत ज़्यादा चमक वाला दिखाई देता है, मुलायम दिखाई देता है। लेकिन अगर आप इसको दूसरी साइड से देखोगे तो ये आपको डल दिखाई देगा, फीकी इसकी सतह आपको दिखाई देगी। Satin के जो कपड़े का अगर मैं एग्जाम्पल लूँ, ठीक है, इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है जो आप स्लिप वेयर जो आपके कपड़े जो होते हैं, जो आप शाम को जो कपड़े पहनते हो, नाइट वियर जो होते हैं आपके, ठीक है, वो आपके साटिन कपड़े से बने हुए रहते हैं। ये कपड़े जो है वो थोड़े से कम टिकाऊ होते हैं क्योंकि इनकी जो ड्यूरेबिलिटी है वो थोड़ी सी कम होती है। तो जो तुम्हारा साटन का जो फैब्रिक है वो तुम लोगों को थोड़ा इस जैसा दिखाई देता है, ठीक है। जो उसकी सरफेस है उस पर आप लोगों को क्या दिखाई देता है, एक साइन, मतलब आपको एक चमक दिखाई देती है आपके साटन के फैब्रिक पे। इसकी बुनाई का जो तरीका है वो ये है कि आपके बाने के धागे, जो आपके बाने के जो धागे होते हैं, मतलब जो आपके वेफ्ट जो थ्रेड होते हैं, वो तीन या चार ता, ताने के धागों के ऊपर से उनको लिया जाता है, फिर एक ताने के धागे के नीचे से उसको निकालते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जो आपका कपड़ा जो है, ठीक है, आपके कपड़े की सतह पर आपको एक लंबी लंबाई में धागे जो है वो दिखाई देते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, आपको क्या दिखाई देते हैं, आपको ताने के धागों के लंबे लंबे आपको फोल्ड दिखाई देते हैं, ठीक है। तो इसमें यही चीज़ होती है कि आपके बाने के धागा जो है वो तीन या चार तानों के धागों के ऊपर से उसको निकाला जाता है और फिर किसी एक ताने के धागे के नीचे से उसको निकालते हैं, जिसकी वजह से जो आपका सरफेस है वो कैसा दिखाई देता है, वो आपको साइन दिखाई देता है। और इसके जो एग्जाम्पल है, ठीक है, satin weave के, इसमें आपका पोली satin आता है, आपका क्रेप बैक satin आता है, स्लीपर satin आता है, ये सारे आपके satin weave के ही एग्जाम्पल है। और इसमें satin में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है, आप नाइट गाउन आपको देखने के लिए मिलते हैं, आपको ब्लाउज़ वगैरह देखने के लिए मिलते हैं, आपको इवनिंग गाउन इससे बने हुए देखने के लिए मिलते हैं। तो आप satin weave के जो कपड़े होते हैं इनसे ये सारी चीज़ें बना सकते हो। इसके बाद हम बात करते हैं आपकी satin weave की। जो इससे पहले हमने पढ़ी थी वो थी आपकी satin weave या आपकी satin weave, ठीक है। इनकी स्पेलिंग में डिफरेंस होता है, वो थी आपकी S A T I N और इसकी स्पेलिंग है आपकी S A T double E N, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना, दोनों में ही डिफरेंस होता है कि ये दोनों एक दूसरे से अपोजिट वीव होती है। तो जो आपकी satin weave है, यह यह बुनाई satin से विपरीत होती है। जो आपकी जो satin weave है ये आपकी satin weave से क्या होती है, अपोजिट होती है, विपरीत होती है। इस बुनाई में धागे का, इस सॉरी इस बुनाई में बाने का धागा ताने के कई धागों के ऊपर से जाता है। इसमें क्या होता है, आपका जो बाने का धागा है वो ताने के कई धागों के ऊपर से जाता है तथा किसी एक के नीचे से वो निकलता है और उसके बाद किसी एक ताने के धागे के नीचे से वो निकल जाता है। इसमें इसलिए बाने के धागे ही दिखाई देते हैं।
और ताने के धागे आपके छिप जाते हैं। इसमें क्या होता है, जो आपकी satin weave है इसमें आपके बाने के धागे दिखते हैं और जो आपके ताने के धागे हैं वो आपके छिप जाते हैं। लेकिन इससे पहले जो हमने sateen weave पढ़ी थी उसमें क्या था, उसमें आपके ताने के धागे आपको दिखाई देते थे, लेकिन आपका जो बाने का धागा है वो आपका छिप जाता था। तो आपकी दोनों वीव कैसी दिखाई दे रही है आपको, अपोजिट, एक दूसरे से अपोजिट काम कर रही है। अतः इसके फोल्ड जिधर की ओर जाए आएंगे उधर ही, उधर की ही सतह जो है वो आपको चिकनी दिखाई देगी। मतलब इसमें ये चीज़ बताई गई है कि जिधर भी आपके जो फोल्ट है, जो आपके लंबे लंबे जो धागे हैं, जिधर भी आपको ये चीज़ दिखाई देगी, जो आपके लंबे धागे हैं, जिस भी सतह पर आप ये, आपको ये दिखाई देगी, उस, उस सतह को ही आप चिकनी सतह देख सकते हो। मतलब वही सतह आपकी कैसी आपको दिखाई देगी, वही सतह आपको चिकनी दिखाई देगी, जिधर आपके ये लंबे लंबे फोल्ट आपको दिखते हैं। लंबे फोल्ट वाले कपड़े मजबूती में कमज़ोर होते हैं। जो आपके लंबे फोल्ट वाले, लंबे धागे वाले जो आपके कपड़े होते हैं, इनकी मजबूती कैसी होती है, ये आपकी कमज़ोर होती है। केवल ये आपके दिखने में ही सुंदर होते हैं। जो आपके sateen weave जो है ये आपके केवल क्या होते हैं, ये आपके सिर्फ दिखने में सुंदर होते हैं, लेकिन जो इनकी स्ट्रेंथ जो होती है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर बताई गई है। तो ये आपका जो satin जो फैब्रिक होती है, ठीक है, ये आपकी satin फैब्रिक यहाँ पे दिखाया गया है। ये भी आपका सेम ही होता है, लेकिन बस इसमें क्या होता है, जो आपका sateen weave होता है वो आपका वार्प फेस होता है, लेकिन जो आपका sateen weave है ये आपका वेफ्ट फेस है, ठीक है। जो आपका जो sateen है इसमें क्या होता है, इसमें आपके जो ताने के जो धागे हैं वो आपके छिप छिप जाते हैं और आपके बाने के धागे आपको दिखाई देते हैं। बाने के धागों में आपको लंबे लंबे जो फोल्ट है वो दिखाई देते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो सरफेस है वो आपको कैसी दिखती है, चिकनी दिखती है। लेकिन जो आपका sateen weave है उसमें आपको क्या दिखाई दे रहा था, उसमें आपके बाने के धागे आपके छिप जाते थे, लेकिन ताने के धागे आपको, ताने के धागों में आपको लंबे लंबे जो है फोल्ड दिखाई देते, लंबे लंबे आपको धागे दिखाई देते थे, जिसकी वजह से आपका जो कपड़ा है वो आपको चिकना दिखाई देता था, ठीक है। तो इसमें यही चीज़ है कि ये याद रखना है कि आपका जो sateen weave है वो आपका वार्प फेस होता है और जो आपका satin weave है, ठीक है, satin weave आपका वेफ्ट फेस होता है। तो यहाँ पे आपका जो sateen weave और satin weave है ये आपका ख़त्म होता है। इसके बाद आती है हमारी जो स्पेशल वीव होती है वो आपकी स्पेशल वीव में आती है diamond weave, huck back weave, honeycomb weave और हमारी crepe weave. ये सब हमारी स्पेशल वीव के अंदर आती है। अब हम बात करते हैं कि आपकी जो हक, huck back weave जो है ये क्या होती है। इस विधि का उपयोग तौलिया बनाने के लिए होता है। जो आपकी हक बैक जो वीव है इसका उपयोग किस लिए किया जाता है, आपका जो तौलिए का जो फैब्रिक होता है उसको बनाने के लिए आपकी हक बैक वीव का इस्तेमाल किया जाता है।
इस विधि में फ्लोट करते धागे एक के बाद एक नीचे नीचे मेड़ बनाते से प्रतीत होते हैं, जैसे कि आप इस फिगर में देख रहे हो, ठीक है। आपको फ्लोट धागे आपको दिखाई दे रहे होंगे। फ्लोट का मतलब है आपको लंबे धागे जो है वो आपको लंबाई में जो लंबे धागे हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, एक के बाद एक आपको लंबाई में यहाँ पे धागे बनते दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से क्या होता है हमारी जो huck back weave है ये हमको दिखाई देती है और हमें जो धागे हैं वो फ्लोट करते हुए भी दिखाई देते हैं। इस प्रकार की जो बुनाई होती है वो हमारे तौलिए बनाने के लिए की जाती है। जो हमारे निटेड गारमेंट जो होते हैं उनके लिए इस तरह की बुनाई करी जाती है। जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हो कि ये आपका तौलिया है, ये आपका huck back weave से बनाया गया है। इस तरीके से इसमें आपके जो धागे हैं वो आपको फ्लोट करते हुए आपको दिखाई देते हैं। तो इस तरीके की जो बुनाई होती है उनसे हमारे जो तौलिए का जो फैब्रिक होता है उसको बनाने के लिए हम इस प्रकार की जो वीविंग है उनका इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद आता है हमारा honey comb weave, कि आपका honey comb weave होता क्या है। इस विधि का उपयोग भी अच्छे क्वालिटी के तौलिए बनाने में किया जाता है। इससे पहले जो हमने huck back weave पढ़ी थी वो भी हमारी तौलिए बनाने के लिए ही इस्तेमाल की जाती थी, लेकिन जो हमारी honey comb weave है इसका इस्तेमाल जो है वो आपके अच्छे क्वालिटी के जो तौलिए होते हैं इससे आपकी जो क्वालिटी है वीविंग की उसमें बढ़ोतरी होती है, ठीक है। इससे आपका क्या किया जाता है, जो आपके अच्छे क्वालिटी के जो तौलिए होते हैं उनको बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें भी ताने वाले फोल्ड तथा बाने वाले फोल्ड उठे हुए धागे अर्थात तैरते हुए धागों के समान दिखाई देते हैं। आपकी जो honey comb weave जो है इसमें आपको क्या दिखाई देता है कि जो आपका जो फैब्रिक का जो सरफेस है उस पर आपको ताने वाले फोल्ड मतलब ताने के लंबे लंबे धागे आपको दिखाई देते हैं तैरते हुए, या फिर आपको बाने वाले जो लंबे लंबे धागे हैं वो आपको दिखाई देते हैं। आपको ऐसा लगता है जैसे ये धागे जो है ये कपड़े पर तैर रहे हो। तो जो आपकी honey comb weave है ये भी आपको किस लिए इस्तेमाल की जाती है, ये आपको अच्छी क्वालिटी के जो तौलिए बनते उनके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये जो आप फोटो देख रहे हो ये आपकी honey comb weave से बने हुए फैब्रिक की है। इसके द्वारा आपका इस तरह का, का टेक्सचर जो है ये आपका honey comb weave जो आपकी होती है उससे आप इस तरह का टेक्सचर का फैब्रिक उत्पन्न करते हो। इसके बाद बात करते हैं हम आपकी diamond weave की, ठीक है। आपकी diamond weave भी आपकी स्पेशल वीव में ही आती है। diamond weave आपकी जो आपका twill weave है, ठीक है, twill weave के डिफरेंट फॉर्म में हमने पढ़ा था diamond weave, तो ये आपकी twill weave का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। यह क्या होता है कि इसमें आपका वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जो आपकी जिग जैग जो बुनाई है उनका कॉम्बिनेशन कर कर इस बुनाई को किया जाता है। इस डिज़ाइन के इस डिज़ाइन के रिपीट साइज़ की गणना भी रेगुलर या फिर बेस ट्विल डिज़ाइन से की जाती है। अगर हम इस डिज़ाइन को हम क्या करेंगे, रिपीट करेंगे, तो जो इसका साइज़ है उसको आप कैसे कैलकुलेट करोगे, उसको आप रेगुलर या फिर जो बेस ट्विल का जो डिज़ाइन है उससे आप इसको कैलकुलेट करते हो। इस मामले में इस बुनाई में ताना और बाना दोनों यान की संख्या क्रमशः बेस ट्विल के ताना और बाना यान की संख्या से दुगनी होती है। अगर हम देखें कि आपकी जो diamond weave है, ठीक है, diamond weave को अगर हम सीरीज़ वाइज अगर इसको हम देखें तो इसके ताने और बाने जो है ये बेस ताने और बाने जो है आपके जो बेस ट्विल जो है उसके ताने बाने से इसकी जो संख्या है वो क्या होती है, दुगनी होती है। आपके diamond weave की ताने बाने की जो संख्या है वो दुगनी होती है आपके बेस ट्विल से। तो जो आपकी diamond weave है यही है कि आपकी diamond weave कैसे बनाई जाती है, ये आपके वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल जो जिग जैग जो आपकी बुनाई होती है उनका कॉम्बिनेशन कर कर इसको बनाया जाता है। और इसका जो डिज़ाइन है आप उसको किस तरीके से इसको इसके साइज़ को कैलकुलेट करते हो, जो ये बार बार जो इसका डिज़ाइन जो रिपीट होता है उसको रेगुलर या फिर आप बेस ट्विल डिज़ाइन के उस पर आप इसको कैलकुलेट करते हो। तो ये आपका दिखाया गया हुआ, हुआ है। इस तरीके से आपकी जो diamond weave है उसका सरफेस आपको इस तरीके से दिखाई देता है। ये आपके diamond weave का ही फैब्रिक है जो आपके diamond weave से बना हुआ रहता है। इसके बाद आती है हमारी सबसे लास्ट वीव, crepe weave. आपकी crepe weave भी आपके एक स्पेशल वीव के अंदर आती है। इसमें क्या बताया गया है कि क्रेप बुनाई एक फैंसी बुनाई है। जो आपकी crepe weave है उसको फैंसी बुनाई के नाम से भी जाना जाता है। क्रेप यान का उपयोग क्रेप डिज़ाइन किए गए कपड़ों को बनाने के लिए किया जाता है। जो आपका क्रेप यान है उसका उपयोग किस लिए किया जाता है, जो आपके क्रेप डिज़ाइन के जो कपड़े हैं उनको बनाने के लिए आपका क्रेप यान का उपयोग किया जाता है। हाई ट्विस्टेड यान को क्रेप यान कहा जाता है। जो आपके हाई ट्विस्टेड जो यान होते हैं जिनको आप ज़्यादा ट्विस्ट करके जो बनाते हो उन यान को क्या कहा जाता है, उनको आपका क्रेप यान भी कहा जाता है। इसमें कर्लिंग गुण होते हैं। आपका जो क्रेप के जो कपड़े जो होते हैं उसमें आपको कैसा दिया, उसमें आपको सलवटें दिखाई देती है। तो इसमें आपकी कैसा गुण होता है, इसमें आपका कर्लिंग गुण होता है। जो प्रॉपर्टी है इसकी वो कर्लिंग प्रॉपर्टी आपको दिखाई देती है, क्योंकि जो आपके क्रेप के जो कपड़े होते हैं उसमें आपको सलवटें वगैरह बहुत ज़्यादा दिखाई देती है। इस डिज़ाइन द्वारा विभिन्न प्रकार के होम टेक्सटाइल और सजावटी कपड़े बनाए जाते हैं। जो आपकी crepe weave है इस प्रकार के डिज़ाइन से आपके क्या बनाए जाते हैं? आपके सबसे ज़्यादा होम फर्निशिंग के जो आपके होम टेक्सटाइल के जो डिज़ाइन है वो बनाए जाते हैं। आपके डेकोरेटिव जो कपड़े होते हैं, आपके सजावटी कपड़े, उनको बनाया जाता है। ठीक है, तो ये था आपका कि आपका जो crepe weave जो है ये आपकी फैंसी बुनाई भी इसको बोला जाता है। ये आपके क्रेप यार्न से इसको बनाया जाता है। दूसरा ये आपके ट्विस्टेड जो हाई ट्विस्टेड यार्न होते हैं उनको भी आप क्रेप यार्न के नाम से जानते हो। इसके अंदर कर्लिंग प्रॉपर्टी होती है और ये आपके अलग अलग प्रकार के आपके होम टेक्सटाइल के लिए इसको बनाया जाता है या फिर आपके जो डेकोरेटिव कपड़े होते हैं उनको बनाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। दूसरा अगर मैं बात करूँ कि टाइप ऑफ क्रेप, जो आपकी crepe weave है ये कितने टाइप्स की होती है? वैसे तो ये बहुत तरह की होती है, लेकिन अभी हम बात करते हैं सिर्फ दो के बारे में। पहली है आपकी क्रेप ऑन satin बेस, जो आपकी क्रेप जो है crepe weave crepe weave जो है वो आपकी satin बेस पे है, और दूसरी है आपकी crepe on plain weave base. जो क्रेप है वो दूसरी आपकी किस पे? प्लेन वीव बेस पे। पहली जो थी वो आपकी satin weave पे बेस थी क्रेप, और दूसरी है आपकी प्लेन वीव पे बेस। तो ये आपका जो क्रेप फैब्रिक होता है ये आपका उसका सरफेस दिखाया गया है। इसमें आपकी कर्लिंग प्रॉपर्टी होती है। ये आपका इसके फैब्रिक की जो सतह है उस पर आपको सलवटें नज़र आती है। ये हाई ट्विस्टेड जो आपका यार्न होता है उसी को आपका कर सॉरी उसी को आपका क्रेप फैब्रिक बोला जाता है। आपकी इस वीडियो के आधार पर ही आपके ये क्वेश्चंस बनाए गए हैं जो आपके पाँच मार्क्स के हैं, जिसको आप कमेंट बॉक्स में आप लिख के बताओगे कि अगर आपको समझ में आया है तो ये क्या होता है। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका कि twill weave होती क्या है। सेकंड क्वेश्चन है कि आपकी diamond weave क्या होती है। Third question high twisted yarn क्या होते हैं। फोर्थ है आपका honey comb weave क्या होती है। और फिफ्थ आपका लास्ट क्वेश्चन है satin weave होती क्या है। तो ये आपके पांच क्वेश्चन है, पाँच मार्क्स के, वन वन मार्क्स का आपका एक क्वेश्चन है जो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओगे। Thank you.